सो हे गाइस, मैं आप सभी का welcome करता हूँ जुजुत्सु काइसन के एक और न्यू वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं चैप्टर नंबर 201 जो कि अभी रिसेंटली आया है। तो पिछले चैप्टर में जहां पे गेटो सुगुरु यानी कि केंजाकू वर्ल्ड लीडर से डिस्कशन कर रहा था, ये एक्चुअली में शिबुया आर्क से पहले का सीन था, यानी कि ये फरवरी 2018 का सीन था। और जो शिबुया आर्क है वो एक्चुअली में हुआ था अक्टूबर 31 2018 को, यानी कि ऑलमोस्ट नवंबर की 2018 में शिबुया आर्क हो रहा था, जिसमें हमारे गोजो सेंसे को सील कर दिया गया था। तो ये चीज मैं पिछले चैप्टर में बताना भूल गया। तो अभी इसके अकॉर्डिंग हम एक चीज ये जान सकते हैं कि केंजाकू का प्लान इतना परफेक्ट था, मतलब उसको अपने प्लान पे इतना भरोसा था कि उसने ये सारी चीजें ऑलमोस्ट 8 महीने पहले ही शेड्यूल कर ली थी। मतलब वो ये सारी चीजें 8 महीने पहले ही डिस्कशन कर रहा था वर्ल्ड लीडर से। मतलब उसको ये चीज कंफर्म पता थी कि उसके प्लान से गोजो सेंसे को सील किया जा सकता है। सो गोजो सेंसे का सील होना कोई ऐसे अनफॉर्चुनेट इवेंट नहीं था, बल्कि ये फिक्स था अगर हम कर्सेस के साइड को देखें। सो वापस से वही फरवरी 2018 का नेगोशिएशन चल रहा होता है वर्ल्ड लीडर्स के साथ। तो यहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वो जहाँ पिछले चैप्टर में बोल रहा था कि उसको जापानीज सिविलियंस पे एक्सपेरिमेंट नहीं करना, तो यहाँ पे वो अपना थोड़ा सा माइंडसेट चेंज करने वाला होता है। तो ये यहाँ पर पूछता है कि क्या तुम ये सजेस्ट कर रहे हो कि मैं जापानीज सिविलियंस को पकड़ के उनको एक्सपेरिमेंट सैंपल की तरह यूज करूं, मेरे अथॉरिटी का यूज करके, यानी कि मैं अपने पोजीशन का यूज करके ये सारे कांड करवाना शुरू करूं। एंड इसी के बाद हमें रिवील होता है इस चैप्टर का टाइटल जो कि है डायरेक्ट नेगोशिएशंस। जैसा कि मैंने आपको बताया इस पूरे चैप्टर में यही पूरा पॉलिटिकल इवेंट चल रहा होगा कि कैसे गेटो सुगुरु और ये जो साइरस है, यानी कि ये जो डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी का जो लीडर है, ये पूरा ये लोग दोनों मिलके किसी तरह से नेगोशिएट करते हैं कि ये मान जाए कि ये जापानीज जो जुजुत्सु सॉर्सरर्स है इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट चालू हो पाए। तो यहाँ पे वो जो डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी का बंदा वो बोलता है कि हो सकता हो ये सभी लोग मिलकर कंट्री को पावर ना दे पाए, लेकिन हर बंदा at least enough energy generate करेगा जो वो खुद लाइफ टाइम में कंज्यूम करता है। मतलब जहाँ पे बात हो रही थी पिछले चैप्टर में कि ये लोग पूरे कंट्री को पावर अप करना चाहते हैं, तो वहीं पे ये बंदा बोल रहा कि हो सकता हो ये सभी जुजुत्सु सॉर्सरर्स की एनर्जी मिला के हम पूरे कंट्री को पावर ना दे पाए, लेकिन एक बंदा यानी कि मैं जितनी एनर्जी पूरे दुनिया में कंज्यूम करता हूँ, जो भी पीसी लाइट पंखा जो भी चला, जो भी आप काइंड ऑफ एनर्जी मान लो, वो एटलीस्ट उतना एनर्जी एक जुजुत्सु सॉर्सरर दे पाएगा। तो इससे इस आदमी का मतलब है कि ये सेल्फ सस्टेनिंग एनर्जी की बात कर रहा है, और अगर ये चीज रियलिटी बन जाती है तो इसके अकॉर्डिंग काफी सारे वर्ल्ड की प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सकता है जो कि एनर्जी से रिलेटेड है। फिर ये बंदा बोलता है कि नॉर्मल ह्यूमंस और जुजुत्सु सॉर्सरर में बस एक ही फर्क है, और वो फर्क उनके ब्रेन के स्ट्रक्चर में होता है, जो कि यही सेम चीज केंजाकू यानी कि गेटो ने बताया था जब ये शिबुया आर्क फाइनल में चल रहा था। और इस डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी वाले बंदे का ये भी कहना है कि ये ब्रेन की ऐसी मिस्ट्रीज है जो कि मॉडर्न साइंस और मेडिकल टेक्नोलॉजी भी सॉल्व नहीं कर पा रही है, तो इसके लिए हमें बहुत सारे सैंपल्स लगेंगे और बहुत लंबा एक्सपेरिमेंटेशन करना पड़ेगा। जिसके बाद वो प्रेसिडेंट बिल्कुल ही शॉक हो जाता है और बोलता है कि अच्छा, तुम चाहते हो कि मैं उन्हें सिर्फ किडनैप ना करूं, तुम चाहते हो कि मैं उन्हें पकड़ के ह्यूमन एक्सपेरिमेंटेशन करूं। साइरस, क्या तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? इस पे वो साइरस बंदा यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी का बंदा, अभी याद कर लो इस बंदे का नाम साइरस है, तो ये बोलता है कि हम चाइना और रशिया से पीछे नहीं रह सकते अगर हम अल्टरनेटिव एनर्जी की बात कर रहे हैं। और ये सिर्फ इन्हीं दोनों कंट्रीज की बात नहीं है, सऊदी अरेबिया और पूरा का पूरा मिडिल ईस्ट, ये सभी लोग अपना जो एनर्जी के राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करेंगे। जैसा कि आपको पता हो कि मिडिल ईस्ट कंट्रीज में यानी कि सऊदी अरेबिया और इन सब जगहों पे ऑयल का प्रोडक्शन ज्यादा होता है। फिर उसके बाद ये बंदा बोलता है कि जर्मनी ऐसे काम कर रहा है जिससे वो न्यूक्लियर पावर को ही छोड़ देगा। इसके अलावा कंट्रीज जैसे कि इंडिया, फ्रांस, कोरिया और टर्की, इन सभी के पास बहुत ही हाई मिलिट्री पावर है। तो ये काफी अच्छी बात है कि अपने इंडिया को ऐसे कंसिडर किया जा रहा है फॉरेन के मांगा में। और ये बंदा ये भी बोल रहा कि अगर इंडिया ने ऐसा कुछ कदम उठाया तो पाकिस्तान भी उनको कॉपी करेगा। तो इस बंदे का कहना कि अगर हमने इस चीज को इग्नोर किया तो ये प्रॉब्लम और भी ज्यादा बढ़ती जाएगी। यानी कि इस बंदे का कहना कि अगर एक कंट्री जुजुत्सु सॉर्सरर्स के पीछे गई तो बाकी सारी कंट्रीज भी उसको फॉलो करेंगे। उसके बाद ये बंदा बोलता है कि ये मैटर सिर्फ जुजुत्सु सॉर्सरर का नहीं है, फिर ये चीज ऐसी बन जाएगी कि पूरी की पूरी दुनिया मिलकर जापानीज लोगों को हंट कर रही है। जैसा कि मैंने आपको बताया ये जो कर्ज एनर्जी है ये सिर्फ जापानीज लोग ही प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो इस साइरस बंदे का कहना है, ये बहुत होशियार है दिमाग से, ये भाई बंदा बोलता है कि हम इन लोगों को किडनैप नहीं कर रहे हैं बल्कि हम तो इनको यूएस के अंडर ले आके इनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं। और अगर हम इस इन्फॉर्मेशन को मोनोपोलाइज कर ले यानी कि सिर्फ अपने अंडर रख लें तो हम किसी भी कंट्री से आगे होंगे और जापानीज जुजुत्सु सॉर्सरर्स को प्रोटेक्ट कर पाएंगे। अभी देखो ये बंदा कितना पॉलिटिकली चूतिया बना रहा है उस प्रेसिडेंट को। गेटो भी बोलता है, उसका भी भाई वो भी समझ रहा है कि भाई चूतिया बनाने की कोशिश कर रहा है, किया जा रहा है यहाँ पे। तो गेटो भी बोलता है हाँ हाँ ये सबसे अच्छा तरीका होगा, ये सबसे ह्यूमेन तरीका होगा करने का। फिर उसके बाद उस प्रेसिडेंट की एक सेक्रेटरी होती है तो वो भी उसको कान में बताती है कि ये बंदा भले ही अभी यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि अमेरिका के साथ सीक्रेट में नेगोशिएशन कर रहा हो, यानी कि गेटो ऐसा काम कर रहा हो, लेकिन जिस तरह से हमारा ये नेगोशिएशन निकलेगा यानी कि जो रिजल्ट निकलेगा इस पूरे मीटिंग का, हो सकता हो ये बंदा दूसरे कंट्रीज के पास भी चला जाए। जिसके बाद गेटो उन्हें बोलता है कि देखो जुजुत्सु सॉर्सरर एक माइनॉरिटी है पूरे पॉपुलेशन की, और क्योंकि ये कम लोग हैं तो इन्हें खोजने में प्रॉब्लम होगी, तो इसीलिए नवंबर के महीने में यानी कि अक्टूबर यानी कि जब गोजो सेंसे सील हो जाएंगे उसके जस्ट बाद जब कलिंग गेम स्टार्ट होगा, तो इस नवंबर के महीने में बहुत सारे जुजुत्सु सॉर्सरर एक ही जगह पे इकट्ठा होंगे और ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए दोबारा नहीं आएगी। जिसके बाद वो प्रेसिडेंट बोलता है कि हाँ ये सही बोल रहा है, हमें जापान के ऊपर सर्वेलेंस को बढ़ा देना चाहिए। इसके बाद उसकी जो सेक्रेटरी है वो उसको बताती है कि देखो प्रेसिडेंट साहब, हमारे कंट्री में भी जापानीज लोग हैं और अगर ये सुरो गेटो बंदा जो है अगर इसने दूसरे कंट्रीज के साथ नेगोशिएशन कर लिया तो हमारे कंट्री के लोग भी प्रॉब्लम में आ सकते हैं, हमें एटलीस्ट अपने लोगों को तो बचाना ही पड़ेगा। जिसके बाद वो प्रेसिडेंट अपने सेक्रेटरी जनरल को देखता है जिसका नाम होता है गैरी, और पूछता है गैरी एक चीज बताओ, तुम्हारे ओपिनियन में हमें कितने लोग चाहिए होंगे इस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए, यानी कि जुजुत्सु सॉर्सरर्स को पकड़ने के लिए हमें कितने आर्मी की जरूरत पड़ेगी। तो ये एक्चुअली में जेसॉक का कमांडर है जो कि one of the highest ranking military में आती है यूनाइटेड स्टेट्स की। तो ये बंदा पूछता है हाँ प्रेसिडेंट साहब आप ये बोल रहे हो कि हमें यानी कि जापानीज जुजुत्सु सॉर्सरर्स को किडनैप करने के लिए कितने लोग चाहिए अगर हमारी आर्मी की बात हो रही है। इस पे प्रेसिडेंट बोलता है कि यार देखो मेरे मुंह से ये गलत बातें मत निकलवाओ, ठीक है, मैं थोड़ा सा टेढ़े वे में बात करना चाहता हूँ। जिसके बाद वो कमांडर्स को बोलता है कि देखो मैं एक प्रोफेशनल सोल्जर हूँ, मुझे प्रॉपर कमांड चाहिए होगा अगर मुझे ऐसा कोई भी स्टेप लेना है। तो इसके बाद ये इनका जो कमांडर है वो गेटो से पूछता है कि वो जो व्हाइट हेयर वाला बंदा यानी कि गोजो सेंसे की बात हो रही है, क्या वो बाकी नॉर्मल सॉर्सरर से भी ऊपर है? तो उसके बाद गेटो उसको रिप्लाई करता है हाँ जैसा आप सोच रहे हो वो सही है, वो बाकी सभी जूसू सॉर्सरर से काफी ऊपर है, मतलब काफी पावरफुल है, लेकिन नवंबर के महीने में उसे सील कर दिया जाएगा और वो कोई भी स्टेप नहीं उठा पाएगा, ना ही हमें रोक पाएगा। जिसके बाद वो बंदा बोलता है ठीक है फिर तो एक सिंगल कंपनी में भी काम हो जाएगा।
पर्सनालिटी के हिसाब से कुछ ज्यादा नहीं बोल रहा है?
कंपनी यानी कि पूरी जो वो होती है आर्मी का ग्रुप होता है उसको कंपनी बोलते हैं। तो एक कंपनी का मतलब 60 से 200 सोल्जर्स के आसपास लगेंगे इन्हें पूरे जूसू सॉर्सरर्स को पकड़ने के लिए। इसके बाद वो गैरी बोलता है कि योकोटा एयरबेस से हम अपने पूरे फोर्स को डिप्लॉय करेंगे और मेरे ख्याल से 5 डजन सॉर्सरर्स इनफ होंगे, तो यानी कि 60 सोल्जर्स की बात कर रहे हैं जूसू सॉर्सरर्स को पकड़ने के लिए। इस पे वो साइरस बंदा भी एग्री हो जाता है। वो जो मिलिट्री कमांडर गैरी वो बोलता है कि हो सकता है जूसू सॉर्सरर बहुत ही पावरफुल हो, लेकिन अंत में ये सभी अनट्रेन्ड एमेच्योर्स हैं, ये हमारी आर्मी के सामने कुछ भी नहीं है, मसल्स और बुलेट्स इन सभी का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। जिसपे गेटो बोलता है हाँ मैं तुम्हारी बात मानता हूँ। भी जूसू सॉर्सरर्स के बैटल में अल्टीमेट विनिंग फैक्टर यही होता है कि एक के बॉडी में कितना स्ट्रेंथ है। इसके बाद वो कमांडर बंदा खुश हो जाता है कि उसकी बात सही निकली, लेकिन गेटो बोलता है भाई।
रुको जरा, सबर करो।
इसके बाद गेटो बोलता है कि तुम्हें कम से कम 800 लोगों की जरूरत पड़ेगी, एक पूरे बटालियन की जरूरत पड़ेगी अगर तुम्हें जुजुत्सु सॉर्सरर्स को पकड़ना है। जिसके बाद वो कमांडर बंदा इस पूरी बात को मजाक मजाक में उड़ा देता है और बोलता है तुम शायद ऐसा इसलिए बोल रहे हो क्योंकि इनकी मम्मा ने कभी इनको गन नहीं दिया। अब ये चीज सुन के गेटो के साथ जो लड़की खड़ी होती है उसका दिमाग खराब हो जाता है और वो बोलती है ठीक है तो फिर तुम अपने आर्मी को टेस्ट कर लो, हम सारे जुजुत्सु सॉर्सरर तो यहीं बैठे हुए हैं। इस पे गेटो भी बोलता है हाँ बात सही है, वैसे भी आपके सामने दो सॉर्सरर बैठे ही हैं, आप चाहो तो यहीं पे अपना टेस्टिंग कर सकते हो। और इसके आगे गेटो बोलता है कि अगर तुम्हारे प्रेसिडेंट से कोई नेगोशिएशन कर रहा है तो इसका तो बिल्कुल भी कोई चांस नहीं बनता कि तुम व्हाइट हाउस के बाहर सिर्फ 15 ही सोल्जर्स को रखो। इसके बाद वो जो कमांडर है वो ऑफेंड हो जाता है और बोलता है कि ये जो अभी ऑफिस है इसको एक्चुअली में सबसे सीक्रेट सर्विस एजेंट गार्ड करते हैं और इसका नाम है काउंटर असॉल्ट टीम यानी कि कैट। और ये 15 सोल्जर्स का एक ग्रुप है जिन पे सभी के पास बुलेट प्रूफ आर्मर और राइफल्स हैं। और सिर्फ यही नहीं, अभी और सुनिए, CIA यानी कि सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी, इनका जो प्राइमरी डिवीजन है वो बंदे भी यहाँ पर लगे हुए हैं। ये CIA के बंदे दुनिया के सबसे हैवी सीक्रेट ऑपरेशंस करते हैं और इन सभी के पास 8 से भी ज्यादा साल का मिलिट्री एक्सपीरियंस है और स्पेशल ऑप्स की ट्रेनिंग है। और इन सभी को मिला के एटलीस्ट हमारे पास 45 एलीट सोल्जर्स है जो कि इस समय गेटो सुगुरु के कदमों पे नजर रख रहे हैं। तो उसके बाद हमें एक मैप दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं कि वेस्ट विंग में गेटो सुगुरु बैठा है और ईस्ट विंग में इस समय प्रेसिडेंट और कमांडर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पे शायद ये लोग अभी वही टेस्टिंग कर रहे हैं गेटो सुगुरु के ऊपर कि वो इनसे जीत पाएगा या नहीं। तो यहाँ पे गेटो भी जमाई लेते हुए बोल रहा है अरे यार ठीक है चलो अब स्टार्ट ही करते हैं। तो इसके बाद गेटो के साथ जो उरुमे वाली बंदी होती है उसका नाम मुझे याद आ गया, तो ये बोलती है कि क्या तुम्हें हेल्प चाहिए गेटो? तो वो बोलता है कि नहीं नहीं मैं अपने आप ही कर लूंगा। उसका गेटो बोलता है अगर मुझे किसी को जूसू सॉर्सरर्स का ट्रेलर दिखाना है कि आखिर जूसू सॉर्सरर क्या क्या कर सकते हैं, तो शायद गेटो की टेक्निक सबसे बेस्ट रहेगी। इसके बाद हमें वापस उस कमांडर का चेहरा दिखाया जाता है और ये सच में बहुत ही ऑफेंडिंग बातें बोल रहा होता है। तो यहाँ पे बोलता है कि हमने सारे सोल्जर्स को ओपन फायर करने का परमिशन दे रखा है। जिसमें प्रेसिडेंट बोलता है भाई चूतिया हो क्या, मेरी वाइफ और बच्चे यहीं पे रहते हैं। तो वो कमांडर वापस बोलता है कि भाई प्रेसिडेंट साहब आप टेंशन नहीं लो, हम उनको चोट देंगे, आपको उनके चेहरे भी नहीं देखने पड़ेंगे और इन जापानीज लोगों को सिर्फ कार और anime बनाने में ही ध्यान देना चाहिए। तो ये एक्चुअली में काफी ऑफेंडिंग बात थी। इवन वो प्रेसिडेंट भी बोलता है कि ऐसी बकचोदी मत करो, और वो प्रेसिडेंट बोलता है कि जनरल साहब क्या ऐसा करना जरूरी है, क्या हम और कोई आराम से ये काम नहीं कर सकते मच मोर ह्यूमन वे में? तो वो जनरल बोलता है कि नहीं ऐसे नहीं होगा, हम यहाँ पर सिर्फ जीत नहीं खोज रहे हैं, हम यहाँ पर ताबड़तोड़ जीत खोज रहे हैं। तो भाई अभी माचुदा अमेरिका, तो वो बोलता है this is America, America है ये, ऐसे ही नहीं जाने देंगे अगर कोई हमें चैलेंज कर। तक तो पीछे से भयंकर आवाज आती है कि बहुत सारे सोल्जर्स इधर उधर पटके जा रहे हैं और इस जनरल की गांड फट जाती है। वो दरवाजा खोल के बाहर देखता है, बाहर सभी के सभी जो ये CIA के बंदे थे जिसपे फ्लेक्स कर रहा है वो सभी हवा में उड़ रहे हैं, उनको होश ही नहीं है वो क्या हो रहा है उनके साथ। और फिर उसके बाद हम एक बड़े से पैनल में देखते हैं और क्या तो सुंदर पैनल है यार ये, अभी इतने टाइम से one piece में भी मैंने नहीं देखा इतना कुछ अच्छा पैनल बहुत टाइम से। एक बड़ा सा गणेश भगवान जैसा दिखता हुआ बड़ा सा कोई क्रीचर है या फिर कर्स्ड स्पिरिट है जो कि इन सभी सोल्जर्स को लगातार चोद रहा है। तो भाई अभी मैं क्या बताऊं कि थोड़ा कंट्रोवर्शियल ना हो जाए अगर इंडिया में अगर ये चीज थोड़ा सा, क्योंकि एक बार मुझे याद है ड्रैगन बॉल में भी कंट्रोवर्सी हो गई थी ऐसी। तो भाई गजब का ये लग रहा है पैनल यार, इसको बहुत सही ड्रॉ किया है यार, मजा आ गया। एंड ये वाला कर्स्ड स्पिरिट मुझे एक्चुअली में जुजुत्सु काइसन मूवी जीरो में जो पहला कर्स्ड स्पिरिट आया था जिससे हम लोग फाइट कर रहे थे, वो वाले स्पिरिट की भी याद दिलाता है। उसके बाद हम देखते हैं वो जो सोल्जर के लेबल्स होते हैं वो सारे के सारे जमीन पे गिर जाते हैं और फिर उस जनरल की बुद्धि खुलती है एंड इवन प्रेसिडेंट को भी समझ में आता है कि हाँ भाई हिसाब बड़ा है जो सॉर्सरर्स का। गेटो यहाँ पे बोलता है ठीक है प्रेसिडेंट साहब, तो क्या करें अब मीटिंग खत्म करें, अब एक काम करो जुजुत्सु सॉर्सरर को पकड़ने का हिसाब बनाओ आप। And last line just what has been released in the colony के साथ चैप्टर नंबर 201 खत्म। अभी अगले हफ्ते ब्रेक रहेगा तो हमें कलिंग मार्क पे वापस से सुकुना वाला पूरा सीन देखने में टाइम है। अभी इस वाले चैप्टर से एक चीज मुझे साफ साफ क्लियर हो रही है कि जो पिछले चैप्टर में 800 लोगों ने अचानक से एंट्री ली थी कलिंग गेम में, तो वो चीज यहाँ पे पता चल गई कि आखिर वो 800 लोग कौन हो सकते हैं। तो पॉसिबली ये 800 लोग यही यूएस के सोल्जर्स हो सकते हैं जिनको कलिंग गेम के अंदर घुसा दिया गया है। और अभी कलिंग गेम के अंदर अभी मुझे गेटो का ये नया गोल पता चल रहा है कि कैसे ये वर्ल्ड पॉलिटिक्स को भी कंट्रोल करना चाह रहा है थ्रू ऑल this thing. और इस आदमी का मेन मोटिव सिर्फ मास्टर टेंगन के साथ मर्जिंग नहीं है, बल्कि इससे ऊपर भी कुछ है। अभी ये पॉलिटिकल जो इसका सीन है क्या सिर्फ यही ये करना चाहता है, ये भी क्लियर नहीं है। अच्छा अभी यहाँ पे ये भी देखो कि गेटो ने क्या ये सारी चीजें नहीं सोची होंगी कि कुछ ऐसे ऐसे जूसू सॉर्सरर्स हैं जो 800 सोल्जर्स भी उनके सामने कुछ नहीं है। जैसे कि अगर हम माकी को ले लें या काशिमो को ले लें तो इन सारों के आगे एक फुल बटालियन कुछ भी नहीं है। 800 सोल्जर्स तो बस ये कुछ मिनटों में निपटा देंगे। और अगर हम बात करें सुकुना की, तो अगर किसी भी टाइम पे सुकुना रिलीज हो गया तो वो इन सबको पलक झपकते ही खत्म कर देगा। तो वही तो ये चीज भी सोचने वाली है कि क्या गेटो ने ये सारी चीजें नहीं सोची होंगी, और आखिर इसने दूसरे कंट्रीज के साथ भी नेगोशिएशन किया है, तो क्या ये ऑल आउट वॉर चाहता है with in the Culling game. इसके आगे मैं ये एज्यूम करता हूँ कि अभी और भी कई सारे ऐसे ही बड़े बड़े एडिशंस हो सकते हैं कलिंग गेम में, जहाँ पे अदर कंट्रीज के सोल्जर्स भी इस चीज के अंदर इन्वेड करेंगे। पॉसिबिलिटी ये भी हो सकती है कि गेटो इन नॉर्मल ह्यूमंस का यूज करके और माहितो की टेक्निक लगा के इन्हें भी जूसू सॉर्सरर बना दे और अपने कंट्रोल में ले आए, तो ऐसा भी कुछ हो सकता है। अभी आने वाले चैप्टर्स के लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। मुझे देखना है कि आगे ये कलिंग गेम कैसे बढ़ता है, क्योंकि अभी तक कलिंग गेम बहुत बोरिंग चल रहा था जब तक ये सुकुना वाला इंट्रोडक्शन नहीं आया था। So guys that was it for the chapter number 201 review. So guys ये थी मेरी video on chapter number 201 review of Jujutsu Kaisen manga. I hope आपको मेरी ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, नहीं पसंद आए तो भी लाइक कर देना। शेयर करो इस वीडियो को उन लोगों के साथ जो कि जुजुत्सु काइसन के फैंस हैं, जो नहीं है उन्हें भी दिखाओ। एंड डेफिनेटली हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आप ऐसे और गजब के कॉन्टेंट को एंजॉय कर पाओ। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में। So until the next video, play on.